नमस्कार एक नियूज 24 देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ स्नेहा मनूज किंद्रिय मंत्री चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास में बड़ी टूट हो सकती है लोगसभा चुनाव के समय सही प्रदेश अस्तर के कई बड़े नेता नाखुश है पार्टी के प्रदेश अध्यक्स, प्रदेश के प्रधान महासचीव और 8-9 प्रदेश उपाध्यक्स पार्टी छोड़ सकते हैं हलाकि पार्टी छोड़ने की बाद कोई भी ओन रिकॉर्ड नहीं कर रहा है लेकिन चिराख पास्वान को लेकर पार्टी में नाराजगी की बाते साफ तोर पर सामने आ रही है बात करें पार्टी के प्रदेश अध्यक्स राजुतिवारी पूर्व विधायक है लोजपा के टिकेट पर गोविंद गंज विधान सभा सीट से 2015 में चुनाव जीते थे हलाकि 2020 के विधान सभा चुनाव में तीसरे नंबर पर रहे थे बीते चार साल से राजुतिवारी लोजपा रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष है सूत्रों की माने तो 2024 के लोगसभा चुनाव में इनकी इक्षा वालमिकी नगर सीट से चुनाव लड़ने की थी जो पूरी नहीं हो पाई थी दरसल सीट पहले से जड्यू के पास थी इस कारण ये लोजपा रामविलास के खाते में नहीं आ पाई थी एंडिये कोटे से इस सीट पर जड्यू ने अपने कैंडिडेट को उतारा था अब राजुतिवारी की नाराजगी इसके बाद से ही शुरू हो गई थी और साफ तोर पर देखने को मिल रही थी जब उन्हें वालमिकी नगर सीट से नहीं लड़ाया गया तो वो खगरिया से टिकेट मिलने की उमीद कर रहे थे लेकिन वहां से चुराग ने राजेश वर्मा को टिकेट दे दिया और राजुतिवारी खाली हांत रहे गए नाराजगी इस बात को लेकर भी थी कि वालमिकी नगर लोजपा रामविलास के खाते में लाने के लिए चिराग को एंडिये से बात चीत करनी थी लेकिन उन्होंने कोई पहल नहीं की तो सिद्य तोर पर आपको ये भी बताते चले कि अब उनकी तैयारी अगले साल के विधान सभा चुनाओ को लेकर है 2025 के विधान सभा चुनाओ में वो फिर से गोविंद गंच के चुनाओ लड़ने का मन बना रहे हैं लेकिन उन्हें अपनी पार्टी से टिकेट नहीं मिला तब वो इस सीट से निर्दलिये भी चुनाओ लड़ सकते हैं आपको ये भी बताते चले कि फिलहाल ये सीट भाजपा के पास है और सुनील मनीटर पार्ठी यहां से विधायक है जिस तरह से जेड्यू ने लोग सभा चुनाओ के दौरान अपनी सीटिंग सीट नहीं छोड़ी संभावना है कि वैसे ही स्तिती विधान सभा चुनाओ के गोविंद गंज सीट को लेकर भी बन सकती है भाजपा भी अपनी इस सीटिंग सीट को नहीं छोड़ना चाहेगी ऐसे में स्तिती में ये कायास लगाये जा रहे हैं कि राजुतिवारी प्रशांत कसोर की जन सुराज पार्टी का भी सीधे तोर पर दामन थाम सकते हैं या फिर निर्दली चुनावी मैदान में भी उधर उतर सकते हैं हाला कि इस पर अधिकारिक तोर पर राजुतिवारी ने कोई बयान नहीं दिया है आपको ये भी बता दे कि लोजपा में सिर्फ अध्यक्ष ही नाराज नहीं चल रहे हैं कि आधे से जादा प्रदेश उपाध्यक्ष भी नाराज चल रहे हैं जिन में अधिकान सिनेता विधान सभा चुनाव लड़ना चाते हैं लेकिन वो टिकेट मिलने को लेकर आस्वस्त नहीं है आपको हम ये भी बता दे कि सूतरों के हवाले से खबर आ रही है कि भाजपा के प्रदेश के टॉप लीडर के मुताबिक चिकित्सा, अती पिछरा और महिला प्रकोष्ट के लोग अपने कारेकरताओं के साथ पार्टी से नाता तोड सकते हैं लोजपा में 15 से जादा प्रतेश उपाध्यक्ष हैं इन में से आधे से जादा नाराज साफत और पर चुराख से नजर आ रहे हैं पार्टी के प्रदेश तर से एक नेता का ये भी कहना है कि पार्टी के नेताओं को आगे बढ़ाने का चुराख पासवान के पास कोई भी प्लान नहीं है सेकंड लेयर के लिए किसी दूसरे नेता को तयार करने की कोशिश भी नहीं की जारी है जिस तरीके से लोगसभा चुनाओं में अपने पार्टी के नेताओं को नजर अंदाज कर वीना देवी, स्यामभवी चौधरी और राजेस वर्मा को टिकेट दिया गया था उसका असर अब आने वाले विहार विधान सभा चुनाओं में भी दिख सकता है वही प्रदेश के दूसरे नेता ये भी बताते हैं कि चुराग पास्वान ने लोगसभा चुनाओं में जिने टिकेट दिया वह चुनाओं जीत कर सांसत बन गया पर उसके बाद पार्टी की एक्टिविटी में वह दूर रहते हुए दिखे इसकतार में प्रदेश उपाध्यक संजय सिंग और संजय कुमार सिंग भी शामिल है आपको ये भी बताते हैं कि पार्टी से जोने सूतर ये भी बताते हैं कि जिससे संजय पास्वान नाराज हो गए हैं ये भी पार्टी को बाई बाई करने के मूड में आ चुके हैं वहीं वैशाली के रागोपुर से आने वाले युवा नेता राकेश रौसन ने भी 2 नवेंबर को पार्टी की प्राथमिकी सदस्य से अपना स्तीफात दे दिया था वो प्रदेश उपाध्यक्ष के होने के साथ ही लोजपा के IT सेल के अध्यक्ष भी थे 2020 के विधान सभा चुनाओ में तिजस्फी यादब के सामने ये रागोपुर सीट से चुराख की पार्टी के उमिदवार थे आपको ये बता दे कि दरसल पिछले काफी समय से राकेश तिरहोत स्तातक निर्वाशन शेत्र के होने वाले चुनाओ की तयारी कर रहे थे मगर गटवंदन की वज़े से ये सीट एंडिये में शामिल जेड्यू को मिल गई इसी वज़े से राकेश ने चिराख पासवान को लेटर भेज कर पार्टी को छोड़ दी और निर्दलिये इस चुनाओवी मैदान में कूद गए है तो इस ख़वर को लेकर के आपकी क्यारा है कॉमेंट बॉक्स में लेकर जरूर बताएं धन्यवाद